दोस्तों एयरफोर्स AFCAT के जो फॉर्म आए हैं, अगर आप भी इसके फॉर्म को फिल करते टाइम क्वालिफिकेशन जो डिटेल्स वाला जो ऑप्शन आता है उस पर अटक गए हैं, यानी कि आपके पास बीएससी है, बीए है या फिर कोई दूसरी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है और इसमें कई सारे ऑप्शन आते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर नजर आ रहा है, मैं डायरेक्ट क्वालिफिकेशन डिटेल्स वाले ऑप्शन पर आ गया हूँ। यहाँ पर आपके सामने जो फर्स्ट ऑप्शन आया उसमें आपको ट्वेल्थ प्लस ग्रेजुएशन या फिर ट्वेल्थ प्लस पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएशन, तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। अब आपको नहीं समझ में आ रहा है आपको क्या सेलेक्ट करना है, या फिर इसके आगे और भी ऑप्शन खुल के आते हैं उसमें आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो वीडियो शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में दोस्तों आपको इन्हीं सब डिटेल से रिलेटेड जानकारी मिलने वाली है। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ये क्लियर कर देता हूँ दोस्तों, मेरे पास ग्रेजुएशन है और ज्यादातर कैंडिडेट जो इस फॉर्म को फिल कर रहे हो उनके पास भी ग्रेजुएशन होगी। पोस्ट ग्रेजुएशन है तो आप यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन वाला Option Select कर सकते हैं। मैं ग्रेजुएशन लेवल के लिए बता दे रहा हूँ यहाँ पर, जैसे मान लीजिए मेरे पास बीएससी है तो उसके लिए मैं यहाँ पर फॉर्म को फिल करने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर दूंगा। इसके बाद जो अगला ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलता है सेलेक्ट ग्रेजुएशन लेवल, मतलब आपके पास कौन से लेवल वाली ग्रेजुएशन है। तो यहाँ पर आपको option A, option B, option C और ऑप्शन डी, चार ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। अब आपको ये समझ में नहीं आ रहा हो यहाँ पर आपको क्या करना है, तो यहाँ पर एक व्यू डिटेल्स वाला ऑप्शन आता है, इसमें आप देख सकते हैं। अगर आपके पास दोस्तों बीई बीटेक वगैरह है जिसमें मिनिमम चार साल की ग्रेजुएशन डिग्री होती है, मतलब जो चार साल की ग्रेजुएशन होती है उसमें बीई बीटेक आपने कर रखी है। और हाँ, नीचे यहाँ पर कोर्सेज से रिलेटेड भी जानकारी दे रखी है, अलग अलग पॉइंट यहाँ पर दे रखे हैं। अगर आपने बीई बीटेक कर रखी है और उसमें से इनमें से कोई कोर्स कर रखा है तो ये आप यहाँ पर ऑप्शन ए सेलेक्ट करेंगे। और इसके बाद है ऑप्शन बी, जिसमें भी फिर से है बीई बीटेक आपने कर रखी है लेकिन इसमें कोर्सेज बदल गए हैं यहाँ पर, इनमें से अगर कोई कोर्स आपने यहाँ पर कर रखा है तो आप यहाँ पर ऑप्शन बी सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद अगला आता है दोस्तों ऑप्शन सी, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं बी कॉम डिग्री है, बी बी ए है, साथ में बी एस सी है, BSc with physics and mathematics है। तो इनमें से अगर दोस्तों आपने कोई कोर्स कर रखा है तो आप यहाँ पर ऑप्शन सी सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आता है आखिरी में ऑप्शन डी, तो इसके लिए दे रखा है अगर इनमें के अलावा कोई दूसरी आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री है तो आप यहाँ पर ऑप्शन डी सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पर इसको क्लोज कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ ऑप्शन सी। अब यहाँ पर ऑप्शन आता है अगला ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करने के लिए, तो यहाँ पर आपको अपनी ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है, जैसे कि आपके पास बीबीए है, बैचलर ऑफ बिजनेस स्टडीज है, बीकॉम है, बिजनेस मैनेजमेंट है, बीएससी कर रखी है। यहाँ पर दोस्तों बीए का ऑप्शन नहीं आता है, पहले आता था, अब ऑप्शन हटा दिया बीए वाला, तो यहाँ पर बीए वाले फॉर्म नहीं फिल कर पाएंगे, बीएससी वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बीएससी सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद अगला ऑप्शन आता है यहाँ पर सेलेक्ट स्ट्रीम, कौन सी स्ट्रीम से आपने बीएससी कर रखी है, finance with physics and mathematics या फिर सिर्फ फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स या फिर सिर्फ फाइनेंस, तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद ग्रेजुएशन का कितने साल का कोर्स था, तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ तीन साल का मेरा कोर्स था, फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर। इसके बाद अगला ऑप्शन आता है किस कॉलेज से आपने ग्रेजुएशन कर रखी है, तो कॉलेज का नाम यहाँ पर डालना है या फिर इंस्टीट्यूट का नाम डालना है। इसके बाद अगला ऑप्शन आता है यूनिवर्सिटी का नाम डालने के लिए, तो यूनिवर्सिटी का जो भी आपका नाम मार्कशीट वगैरह में फिल है वो आप यहाँ पर डाल देंगे।
डेट कितनी तारीख को आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुकी है या फिर कंप्लीट होने वाली है। अगर आपकी ग्रेजुएशन अभी रनिंग में चल रही है तो यहाँ पर इन्होंने एक एक्सपेक्टेड डेट दे रखी है, इकतीस मई 2025 से पहले पहले अगर आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाए तो आप यहाँ पर डेट डाल सकते हैं, अंदाजे से डाल सकते हैं कुछ भी डेट। अगर इसके बाद की हो रही है तो आप इस बार फॉर्म नहीं भर पाएंगे, तो आपको देख लेना है। इससे पहले अगर आपकी डिग्री कंप्लीट हो जाए तो मतलब ग्रेजुएशन वगैरह कंप्लीट हो जाए, जो भी आप कोर्स कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप डेट डाल दीजिए। अगर मार्कशीट नहीं बनी तो कोई भी डेट सेलेक्ट कर लीजिए, चाहे तो यही वाली डेट डाल दीजिए। अगर आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुकी है और मार्कशीट छप चुकी है तो आप यहाँ पर जो मार्कशीट में डेट प्रिंट है वही डेट डालेंगे। इसके बाद ग्रॉस परसेंटेज यानी कि टोटल परसेंटेज आपकी क्या बनी है मार्कशीट में प्रिंट होगा, आप उसको निकाल सकते हैं अपने हिसाब से। उसमें देख लेना थियरी और प्रैक्टिकल अलग अलग दे रखे हैं तो सबको टोटल वगैरह आपको करके ही यहाँ पर परसेंट डालनी। कई बार कई लोग थियरी थियरी को कैलकुलेट कर देते हैं और प्रैक्टिकल वाले जो नंबर होते हैं उनको छोड़ देते हैं। तो आप देख लीजिए अगर आपकी मार्कशीट में अलग अलग प्रिंट है तो उनको भी टोटल करना पड़ेगा। अगर सब टोटल करके दे रखा है तो अच्छी बात है, आप डायरेक्ट यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर पूछा जाता है भैया कोई बैकलॉग वगैरह तो नहीं लगी है, तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से यस नो कर सकते हैं, मैं नो कर देता हूँ। अगला ऑप्शन आता है ट्वेल्थ की डिटेल्स वगैरह फिल करने का। तो ट्वेल्थ में आपकी कितनी परसेंटेज है यहाँ पर आपको डालनी है। इसके बाद अगले ऑप्शन में पूछा जाता है भैया फिजिक्स में आपकी परसेंट क्या रही है, तो आपको फिजिक्स की परसेंट यहाँ पर डालनी है और इसके नीचे यहाँ पर मैथमेटिक्स की परसेंट डालनी है। तो इन सभी डिटेल को इस तरीके से आपको फिल करना था। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम या समस्या आ रही दोस्तों तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोशिश करूंगा आपके कमेंट्स और मैसेज का रिप्लाई करने की। और हाँ दोस्तों, अगर आपको इसके फॉर्म को फिल करते टाइम इसमें फोटो सिग्नेचर और जो इसमें थंब इंप्रेशन वगैरह अपलोड हो रहा है उसको अपलोड करने में प्रॉब्लम आ रही तो आप इस वाली वीडियो पर क्लिक करके देख सकते हैं, जहां पर मैंने डिटेल में पूरी प्रोसेस बता रखी है आप किस तरीके से मोबाइल से या फिर पीसी का यूज करके इन सभी डॉक्यूमेंट को बड़े आराम से अपलोड कर सकते हैं।